Hello friends, physics classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको BHU B.Sc. की प्रवेश परीक्षा के लिए फिजिक्स के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लाया हूँ, जो आपको बीएचयू एंट्रेंस यानी प्रवेश परीक्षा के लिए हेल्पफुल होगा। इसमें पहला क्वेश्चन है, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है, यानी एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉन की कितनी संख्या होती है, इसकी गणना कीजिए। आपको मैं 10 सेकंड का समय दे रहा हूँ, आंसर देख के बताइए। इसका उत्तर है बी, 6.25 इंटू टेन के पावर एटीन इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है। अब कैसे होता है वो जान लीजिए। इसको हल करने के लिए हम जो फॉर्मूले का यूज करते हैं Q equal to N E, Q equal to N E, जिसमें Q चालक पर आवेश की मात्रा है, N electron की संख्या तथा E एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश। हमें Q बराबर दिया है एक कूलाम, स्मॉल e बराबर यानी एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है वो 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। N की वैल्यू निकालना होता है तो n equal to हो जाता है Q upon E, जिसे हम मान रख देते हैं एक बटा एक दशमलव छः गुणे दस के घात माइनस उन्नीस। अब इसे हल कर देते हैं तो आ जाता है छः दशमलव दो पाँच गुणे दस के घात अट्ठारह। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वैद्युत क्षेत्र का मात्रक नहीं है? यानी जो ये ऑप्शन दिए हैं उनमें से कौन सा इलेक्ट्रिक फील्ड का यूनिट नहीं है, उसकी गणना करना है। अब इसमें जो दिया गया है उसे आप देखिए, पाँच सेकंड में आंसर खोजिए। इसका आंसर है बी, जूल प्रति कूलाम। जूल प्रति कूलाम जो होता है वो विभव का मात्रक होता है, वैद्युत क्षेत्र का नहीं। हम जानते हैं E equal to F by Q, F का मात्रक न्यूटन, Q का मात्रक कूलाम, यानी न्यूटन प्रति कूलाम वैद्युत क्षेत्र का मात्रक है।
विभव प्रवणता और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में संबंध से देखें तो E equal to V upon D होता है। V यानी विभव का मात्रक वोल्ट, D यानी विस्थापन मात्रक मीटर। तो आपका ये हो जाता है वोल्ट प्रति मीटर। और जो D option है, इस C वाले ऑप्शन में जो वोल्ट होता है, वोल्ट की जगह हम जूल प्रति कुलाम रख दें तो हमारा मात्रक बन जाता है जूल प्रति कुलाम मीटर। ये तीनों वैद्युत क्षेत्र के मात्रक है, जबकि B विभव का मात्रक है। तो हमारा सही आंसर होगा बी, जूल प्रति कुलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु के आवेशित गोले के पृष्ठ से केंद्र की ओर जाने पर वैद्युत विभव क्या होता है? ऑप्शन है बढ़ता है, घटता है, पृष्ठ के समान रहता है और चौथा प्रत्येक बिंदु पर शून्य रहता है। तो इसका उत्तर है सी, पृष्ठ के समान रहता है, क्योंकि जो धातु होता है, धातु के अंदर जो हमारा आवेश होता है वो मौजूद नहीं होता है, वो पृष्ठ पर केंद्रित हो जाते हैं, जिसके कारण पृष्ठ के अंदर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो जाती है। और जब ई शून्य हो जाता है तो हमारा V जो हमारा है वो विभव प्रवणता के सूत्र से dV equal to capital E D R. अब E का मान शून्य रख देंगे तो dV equal to zero हो जाएगा। दोनों पक्षों का समाकलन करेंगे तो V equal to नियत आ जाएगा, यानी जितना पृष्ठ पर है उतना ही अंदर भी विभव मौजूद होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन के अधिक समीप लाने पर निकाय की वैद्युत स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? घटती है, बढ़ती है, उतनी ही रहती है या शून्य हो जाती है? तो इसका आंसर होगा बी, बढ़ती है। कैसे बढ़ता है वो जान लीजिए। जब एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन के समीप लाते हैं तो दोनों समान आवेश होने के कारण एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, तो उस प्रतिकर्षण के विरुद्ध हमें अत्यधिक बल लगाना होता है, जिसके लिए कार्य का मान अधिक हो जाता है और लाने में जो किया गया कार्य होता है वही वैद्युत स्थितिज ऊर्जा होती है, जिसके कारण वैद्युत स्थितिज ऊर्जा का मान भी बढ़ जाता है।
नेक्स्ट है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता है। ऑप्शन है टू इंटू टेन के पावर माइनस एटीन जूल, दूसरा one point five into ten के पावर माइनस नाइनटीन जूल, तीसरा one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस जूल, चौथा two point four into ten के पावर माइनस उन्नीस जूल। तो इसका आंसर होगा सी, one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस जूल। ये एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता है। अब ये कैसे आता है वो भी जान लीजिए। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मान गुणे एक वोल्ट। चूँकि हम जानते हैं एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है one point six into ten के पावर माइनस उन्नीस जूल होता है, तो वो मान रख देंगे और एक वोल्ट बराबर जूल प्रति कुलाम रख देते हैं। कुलाम से कुलाम कैंसिल हो जाता है, मिलता है one point six into ten के पावर माइनस नाइनटीन जूल। कभी-कभी इसी से एक दूसरा क्वेश्चन बनता है कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका मात्रक होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होता है वो कार्य या ऊर्जा का मात्रक होता है। नेक्स्ट है, दो प्लेटें जिनमें प्रत्येक का क्षेत्रफल ए है, छोटी दूरी डी पर एक दूसरे के समांतर है, उन पर आवेश क्रमशः प्लस कैपिटल क्यू तथा माइनस क्यू है, तो प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा? ऑप्शन है Q upon epsilon zero A, दूसरा option epsilon zero A upon Q D, तीसरा ऑप्शन है epsilon zero Q upon A D और चौथा है Q upon two epsilon zero A. इसका उत्तर होगा A, Q upon epsilon zero A. कैसे वो जान लीजिए। गॉस के प्रमेय से हम जानते हैं कि दो समांतर प्लेटों के बीच उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होती है वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो होता है। चूँकि यहाँ पृष्ठ घनत्व नहीं दिया है तो सिग्मा बराबर क्यू अपॉन ए लेते हैं। पृष्ठ घनत्व की परिभाषा से प्रति एकांक क्षेत्रफल में वितरित आवेश की कुल मात्रा को आवेश का पृष्ठ घनत्व कहते हैं, यानी सिग्मा बराबर क्यू अपॉन ए रख देते हैं। तो हमारा जो ई इक्वल टू फार्मूला मिलता है वो Q upon epsilon zero A हो जाता है। यहाँ पर जो है प्लेटों के बीच की दूरी चाहे जितनी हो, तीव्रता के मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान आवेशित गोली कोश में उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैपिटल ई तथा इसके केंद्र से दूरी स्मॉल आर के बीच ग्राफ का चित्र कौन सा है? यहाँ ग्राफ बना हुआ है, इसमें आवेशित गोली कोश के कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है ई और आर के बीच ग्राफ को हमें बतलाना है। तो इसका जो आंसर होगा वो थर्ड ऑप्शन यानी सी। अब ये कैसे होता है वो जान लीजिए। हमें गॉस के प्रमेय में ही बताया गया है किसी आवेशित गोली कोश के कारण जो उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो केंद्र से पृष्ठ तक शून्य होता है। पृष्ठ पर हमारा जो तीव्रता ई होता है वो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो होता है और पृष्ठ के बाहर किसी बिंदु पे जो तीव्रता है ई बराबर sigma capital R square upon epsilon zero small R square, जहाँ कैपिटल आर गोली कोश की त्रिज्या तथा स्मॉल आर केंद्र से उस बिंदु की दूरी है। तो इससे हम जब ग्राफ बनाते हैं तो केंद्र से पृष्ठ तक हमारा ई का मान शून्य होता है। जो ग्राफ खींचेंगे उसमें केंद्र से पृष्ठ तक का जो ई है वो एक्स एक्सिस पे ही रहेगा। उसके बाद पृष्ठ पर इसका मान ऊपर की ओर बढ़ जाएगा जो मैक्सिमम होगा, और जैसे जैसे हम उससे दूर चलेंगे ग्राफ धीरे धीरे डाउन होगा यानी कर्व के रूप में लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन के आवेश तथा द्रव्यमान का अनुपात होगा। ऑप्शन है 1.77 इंटू टेन के पावर इलेवन कूलाम प्रति किग्रा, सेकंड है 1.9 इंटू टेन के पावर ट्वेल्व कूलाम प्रति किग्रा, थर्ड है 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम प्रति किग्रा, एंड फोर्थ है 3.2 इंटू टेन के पावर इलेवन कूलाम प्रति किग्रा। इसका आंसर होगा ए 1.77 इंटू टेन के पावर इलेवन कूलाम प्रति किग्रा। कैसे होगा वो जान लीजिए। चूँकि हम जानते हैं एक इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है वो 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन कूलाम होता है तथा एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान 9.0 इंटू टेन के पावर माइनस थर्टी वन के जी। तो ई बाई एम में सभी मान रख कर हल करने पर मान मिलता है 1.77 इंटू टेन के पावर इलेवन कूलाम प्रति किग्रा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मॉल are दूरी पर स्थित दो बिंदु आवेश प्लस क्यू तथा माइनस क्यू के बीच का बल वेक्टर एफ है। यदि एक आवेश स्थिर रहे तथा दूसरा उसके चारों ओर स्मॉल are त्रिज्या के एक वृत्त में चक्कर काटे तो कार्य होगा। इसका ऑप्शन है F R, F into two pi R, F upon two pi R तथा शून्य। तो इसका आंसर होगा डी, शून्य। कैसे होगा वो जान लीजिए। चूँकि हम जानते हैं कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन होता है, यहाँ बल का मान दिया है वेक्टर एफ और विस्थापन एक चक्कर जब पूरा वो घूमेगा तो जहाँ से वो चलना प्रारंभ किया है वो वापस वहीं आकर रुक जाता है, अतः विस्थापन जो होगा वो शून्य होगा। मान रख देंगे तो W बराबर F into zero यानी कार्य का मान शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बोल्ट विभवांतर पर त्वरित करने पर इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा होगी। ऑप्शन है एक जूल, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, एक अर्ग या एक वाट। इसका आंसर है बी, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कैसे वो जान लीजिए। जब हम एक वोल्ट विभवांतर द्वारा किसी इलेक्ट्रॉन को त्वरित करते तो ऊर्जा जो होगा वह एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश गुणे एक वोल्ट हो जाएगा, जिसे हम एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट भी लिखते हैं या 1.6 point six into ten के power minus nineteen joule. Next question है, वैद्युत क्षेत्र वेक्टर ई तथा वेक्टर पी आघूर्ण वाले द्विध्रुव पर लगने वाला बल आघूर्ण है। ऑप्शन है vector P dot vector E, second है vector P cross vector E, third है शून्य एंड फोर्थ है vector E cross vector P. तो इसका आंसर होगा B, vector P cross vector E. कैसे वो जान लीजिए। इसे आपको कूलाम के नियम में बताया गया है tau equal to P E sine theta, जिसे हम सदिश रूप में जब लिखते हैं तो vector P cross vector E लिखा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन वैद्युत क्षेत्र में क्षेत्र के अभिलंबवत प्रवेश करता है तो इसका गमन पथ होगा। यानी जब कोई इलेक्ट्रॉन वैद्युत क्षेत्र के लंबवत प्रवेश कर रहा है तो इसका पथ कैसा होगा उसको हमें बतलाना है। ऑप्शन है वृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार, कुंडली के आकार का या परवलयाकार। तो इसका आंसर होगा डी, परवलयाकार। जब कोई इलेक्ट्रॉन वैद्युत क्षेत्र में प्रवेश करता है क्षेत्र के लंबवत, तो उस पे आकर्षण बल के कारण यह एक परवलय के पथ पर गति करने लगता है। अतः इसका ऑप्शन नंबर डी होगा परवलयाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्वात की वैद्युतशीलता यानी एप्सिलॉन जीरो का एसआई मात्रक है। ऑप्शन है कूलाम स्क्वायर प्रति newton metre square, second newton metre square प्रति कूलाम स्क्वायर, थर्ड न्यूटन प्रति coulomb and fourth newton volt प्रति मीटर स्क्वायर। तो इसका उत्तर होगा ए, कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। अब ये कैसे आता है वो जान लीजिए। कूलाम के नियम से जो दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण बल होता है वो F equal to one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square होता है। अब इसमें एप्सिलॉन जीरो का हमें मात्रक निकालना है तो एप्सिलॉन जीरो बराबर हो जाता है Q one Q two upon four pi R square into capital F. Four pi का कोई मात्रक नहीं होता है क्योंकि यह एक नियतांक राशि होती है। अतः Q one Q to दोनों आवेश हैं, उनके मात्रक
कुलाम होते हैं, अतः।
कूलाम स्क्वायर, दूरी का मात्रक मीटर और बल का मात्रक न्यूटन। तो सॉल्व करने पर आ जाएगा कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो प्लेट एक दूसरे से एक सेंटीमीटर की दूरी पर हैं और उनमें 10 वोल्ट का विभवांतर है। प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। ऑप्शन है 10 न्यूटन प्रति कूलाम, 500 न्यूटन प्रति कूलाम, 1000 न्यूटन प्रति कूलाम या 250 न्यूटन प्रति कूलाम। इसका उत्तर होगा सी, 1000 न्यूटन प्रति कूलाम। कैसे होगा वो जान लीजिए। हमें दूरी d बराबर दिया है एक सेंटीमीटर, जिसे हम मीटर में बदल देते हैं तो हो जाता है एक बटा सौ या दस के घात माइनस दो मीटर।
और विभव जो दिया है 10 वोल्ट। विभव प्रवणता के सूत्र से चले तो E equal to V upon D होता है। V का मान 10 वोल्ट रख देते हैं और D का मान 10 के घात माइनस दो मीटर। अब ये माइनस दो ऊपर जाके प्लस दो हो जाता है, तो इसे हम लिखते हैं 10 गुणे दस के घात दो वोल्ट प्रति मीटर या एक हज़ार वोल्ट प्रति मीटर, जिसे एक हज़ार न्यूटन प्रति कूलाम भी लिखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर वन व are to त्रिज्याओं के दो चालक गोलों के पृष्ठों पर आवेश के पृष्ठ घनत्व बराबर हैं। पृष्ठों पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं का अनुपात है। पहला ऑप्शन है R one square upon R two square, दूसरा R two square upon R one square, तीसरा R one upon R two और चौथा एक संबंधे एक। तो इसका उत्तर होगा डी, एक संबंधे एक। कैसे होगा वो जान लीजिए। E इक्वल टू जो सूत्र होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो होता है, तो E one equal to sigma upon epsilon zero और दूसरे चालक के लिए ई टू बराबर सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो, क्योंकि दोनों चालकों के लिए पृष्ठ घनत्व समान है। अगर उसे हम सिग्मा मान लें तो हमारा E one upon E two equal to, जब मान रखेंगे सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो पूरे के बटे सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो, चूँकि दोनों मान बराबर हैं अतः कट जाएंगे, तो हमारा आ जाएगा एक संबंध एक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो बिंदु आवेश पहले वायु में तथा फिर कैपिटल के परावैद्युतांक वाले माध्यम में उतनी ही दूरी पर रखे जाते हैं। दोनों दशाओं में आवेशों के बीच लगने वाले बलों का अनुपात है। ऑप्शन है एक संबंधे के, बी ऑप्शन के संबंधे एक, सी एक संबंधे K square and D K square upon एक। तो इस प्रश्न का उत्तर आप सभी कमेंट बॉक्स में दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल भुजा के घन के केंद्र बिंदु पर एक आवेश प्लस क्यू रखा है, घन के एक तल से निर्गत वैद्युत फ्लक्स होगा।
इसका ऑप्शन है Q upon epsilon zero, next Q upon six epsilon zero, next है six Q L square upon epsilon zero and last Q upon six L square epsilon zero. इसका उत्तर होगा बी। कैसे वो जान लीजिए। गॉस के प्रमेय से निकलने वाले वैद्युत फ्लक्स की जो संख्या होती है phi E equal to Q upon epsilon zero होता है। चूँकि घन के छह पृष्ठ होते हैं, अतः छह पृष्ठ से निकलने वाला जो मान होता है वो Q अपॉन एप्सिलॉन ज़ीरो होता है। इसलिए एक पृष्ठ से जो निकलने वाला वैद्युत फ्लक्स जो होगा वो Q upon six epsilon zero होगा, जो ऑप्शन नंबर बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है। ऑप्शन है ऊर्जा का, विभव का, वेग का, कोणीय संवेग का। इसका उत्तर है ए, ऊर्जा का। कैसे वो जान लीजिए। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश गुणे एक वोल्ट होता है। अगर इसके मात्रक की बात करें तो एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश का मात्रक कुलाम होता है और वोल्ट का मात्रक जूल प्रति कुलाम। कुलाम से कुलाम कट जाता है, सिर्फ बचता है जूल, और जूल जो है ऊर्जा का मात्रक होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।